यहां मत जाना वरना बन जाओगे पत्थर इस मंदिर में जाने से दरते हैं लोग बड़ी रोचक है इस मंदिर के पीछे की कहानी भारत चमतकारों और आस्था का देश है कश्मीर से लेकर कन्यकुमारी तक चमतकारिक मंदिर, दरगाह, गाउं, सादूसंत, तांत्रिक और रहस्य में गुफाएं मिल जाएंगी अब इसे आप चमतकार कहें या अंदविश्वास लेकिन एक शहर में एक ऐसा भी स्थान है जहां जाकर लोग हमेशा, हमेशा के लिए पत्थर मन जाते है कोई कहता है कि इस शहर पर किसी भूत का साया है तो कोई कहता है कि इस शहर पर एक सादू के श्राप का असर है यहां के सभी लोग उसके श्राप के चलते पत्थर मन गए थे और यही वजह है कि आज भी उस श्ट्राप के डर के चलते लोग यहां नहीं जाते हैं लोगों में अब वहम बैट गया है देश में कई ऐसे गाम है जहां के लोग किसी सादू के श्ट्राप के चलते पत्थर बन गए थे मद्य प्रतेश में देवास के पास गंधर वो पूरी है तो राजिस्थान में बाडमेर के पास किराडू शहर आखिर क्या सच है किराडू शहर का क्यों आज भी लोग इस गाओं में जाने से डरते हैं और क्यों शामोतई यह शहर भूतों का स्थान बन जाता है कहते हैं कि राजिस्तान के बाड़मेर के पास एक ऐसा गाउं है जहां कि मंदिरों के खंडरों में रात में कदम रखते ही लोग हमेशा हमेशा के लिए पत्थर बन जाते हैं यह कोई श्राप है, जादू है, चमतकार है या भूतों की हरकत, कोई नहीं जानता हाला कि किसी ने या जानने की हिम्मत भी नहीं की, कि क्या सच में यहां रात रुकने पर भैप पत्थर बन जाएगा कौन ऐसा रिस्क ले सकता है, तभी तो आज तक इसका रहस्च से बरकरार है कैसे जान पाएगा कोई की अगर ऐसा होता है, तो उसके पीछे का कारण क्या है? भारत में शोद और रिसर्च को ना तो बड़ावा दिया जाता है और ना ही सरकार इस पर खर्च करती है, तो आज भी इस देश का इतिहास इसी तरह खंडरों में दफन है बार में राजिस्तान का किराड़ु शहर ऐसे ही किसी रहसे को अपने भीतर दफन किये हुए है कहते हैं कि एक समय था जब यह स्थान भी आम जगों की तरह चहल पहल से बरा था और लोग यहां कुछाल जीवन जी रहे थे यहां हर तरह की सुकसुविदा मौजूद थी लेकिन एक दिन अचानक इस शहर की किस्मत बदल गई कहना चाहिए कि इस पर बज्जरपाद हुआ और सभी अपना जीवन खो बैठे माननेता है कि इस शहर पर एक सादू का श्राप लगा हुआ है यह लगबग 900 साल पहले की बात है जब कि यहां परमारों का शाशन था तब इस शहर में एक सिद संत ने डेरा डाला कुछ दिन रहने के बाद जब वे संत तीर्थ ब्रह्मन पर निकले उन्होंने अपने साकियों को जथानिये लोगों के सहारे छोड़ दिया कि आप इनको भोजन पानी देना और इनकी सुरक्षा करना संत के जाने के बाद उनके सारे शिश्य बिमार पड़ गए और बस एक कुमार इनको छोड़कर अन्ने किसी भी व्यक्ति ने उनकी सहायता नहीं की बहुत दिनों के बाद जब संत फिर उस शहर में लोटे भाव होगा ऐसे स्थान पर मानव जाती को नहीं रहना चाहिए उन्होंने क्रोध में अपने कमंडल से जल निकाला और हात में लेकर कहा कि जो जहां जैसा है शाम होते ही पत्थर बन जाएगा उन्होंने संपूर्ण नगरवासियों को पत्थर बन जाने कर शाब दे दिया फिर उन्होंने जिस कुमारिन ने उनके शिश्यों की सेवा की थी उन्हें बुलाया और कहा कि तुम शाम होने से पहले शहर को छोड़ देना और जाते वक्त पीछे मुढ कर मत देखना कुमारिन शाम होते ही वश शहर छोड़ कर चलने लगी लेकिन जिग्यासा वश उसने पीछे मुढ कर देख लिया तो कुछ दूर चलकर वह भी पत्थर बन गई इर्शाप के चलते पूरा गाउं आज पत्थर का बना हुआ है जो जैसा काम कर रहा था वह तुरंधी पत्थर बन गया इर्शाप के कारणी आज-पास के गाउं के लोगों में दहशत पैल गई जिसके चलते आज भी लोगों में यぎ माननेता है कि जो भी शहर में शाम को कदम रखेगा या रुकेगा वो भी पत्थर बन जाएगा